हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम शख्सियत में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। अपने इस कार्यक्रम में हम आपको मिलवाते हैं ऐसी शख्सियत से जो आपके लिए मिसाल का काम करते हैं। आज हमारे साथ डॉक्टर Ashok Bajpai, जो कि राज्यसभा सांसद और कई बार के कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं, वो जुड़ेंगे और उनके राजनीतिक सफर और उनके संघर्ष भरे जीवन की कहानी हम जानेंगे। डॉक्टर Ashok Bajpai साफ सुथरी छवि के नेता माने जाते हैं, पर अपनी बेदाग छवि से उन्होंने न जाने कितने राजनीतिक मठाधीशों के तिलिस्म को ध्वस्त कर दिया है। न जाने कितने ऐसे धुरंधर नेता हैं जो आज भी अशोक वाजपेयी की राजनीतिक समझ के आगे फीके साबित हो जाते हैं। आज हम जानेंगे डॉक्टर Ashok Bajpai के राजनीतिक सफर की उन बातों को जो हमारे और आपके जीवन के लिए मिसाल का काम करेंगे। सर, आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि हम सभी को पता है कि आपका राजनीतिक सफर काफी चुनौतियों से भरा रहा है, लेकिन अगर आपके जीवन की शुरुआत की बात करी जाए तो वो कैसी रही थी?
पहली बात, आपका अपने चैनल में बुलाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जहाँ तक मेरे राजनीतिक सफ़र का सवाल है, विद्यार्थी जीवन से ही सक्रियता रही, विद्यार्थी राजनीति से जुड़ा रहा और धीरे धीरे वो लगाव राजनीति के प्रति ज़्यादा बढ़ता गया। आपातकाल लगा, देश के अंदर जयप्रकाश जी के नेतृत्व में एक छात्र आंदोलन चला, परिवर्तन का आंदोलन गुजरात का नवनिर्माण आंदोलन से शुरू होकर बिहार तक और धीरे धीरे उत्तर प्रदेश में उसका फैलाव हुआ। उस आंदोलन से नज़दीकी सक्रियता रही। इमरजेंसी लगने के बाद हम लोगों को जेल में डाल दिया गया, क्योंकि हम लोग जयप्रकाश जी की संघर्ष समिति के सदस्य थे और उस समय युवा आंदोलन बहुत सक्रिय होकर भाग ले रहे थे। तो इस तरह से वहीं से सक्रिय राजनीति की शुरुआत हुई। इमरजेंसी लगी, जेल गए, लंबा 19 महीने की जेल यात्रा थी। बहुत सारे लोगों से, राजनीतिक लोगों से उसी दौरान परिचय हुआ। जेल में साथ रहते हुए विभिन्न दलों के लोग सब एक साथ रह रहे थे, सबसे मिलना जुलना, परिचय हुआ, संपर्क हुआ और वहीं से सक्रिय राजनीति की शुरुआत हुई। इमरजेंसी समाप्त हुई, लोकसभा के चुनाव घोषित हुए। पहले लोकसभा चुनाव ही लड़ने का मेरा उद्देश्य भी था और पार्टी भी चाहती थी कि मैं लोकसभा चुनाव लड़ूं। किन्हीं कारणों से लोकसभा चुनाव में मेरे पक्ष में निर्णय नहीं हो पाया टिकट का, लेकिन उसके तुरंत 2 महीने बाद विधानसभा के चुनाव हुए और उसमें विधानसभा के लिए मुझे जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी बनाया और मैं विधानसभा का चुनाव लड़ा।
चुनाव जीता। विधायक बनने के बाद वहाँ से सक्रिय राजनीति की शुरुआत हुई और तब से लगातार वो सिलसिला चलता रहा। पिछले 45 सालों से सक्रिय राजनीति में और जनता की राजनीति करते हुए ये सफ़र काफ़ी लंबा रहा है।
जी, लेकिन अगर आपके परिवार की बात करी जाए, आपकी शिक्षा दीक्षा की बात करी जाए तो वो कैसी रही?
देखिए, मैं शुरू से तो मेरी अपना अभिरुचि रही कि मैं ग्रामीण परिवेश से आता था।
जी।
माता पिता मेरे बड़े कृषक थे, तो किसान होने के नाते खेतीबाड़ी के कामों में अभिरुचि भी रहती थी और उनके काम को हाथ बटाने के लिए समय समय पर छात्र जीवन के साथ साथ घरेलू कामों में भी रुचि लेता था और जिससे कि परिवार को सहयोग भी मिलता था और परिवार की आय भी ठीक रहती थी।
जी। जी।
लेकिन वो धीरे धीरे वो बढ़ता चला गया। एनसीसी में मेरी बहुत सक्रियता थी। जो एक समझे कि हाई स्कूल से ही मैं एनसीसी के जूनियर डिवीज़न में, फिर सीनियर डिवीज़न में, फिर यूनिवर्सिटी में आकर के ओटीसी में, इन सारी चीज़ों में जुड़ता चला गया और एनसीसी से इतनी अभिरुचि हो गई, सी सर्टिफिकेट मैंने बहुत कम एज में प्राप्त कर लिया।
जी।
फिर शॉर्ट सर्विस कमीशन उस समय शुरू हुआ, 62 वार के बाद में short service regular commission army में चालू हुआ, उसमें भी मेरा चयन हुआ। लेकिन दुर्भाग्यवश मेरी इच्छा थी आर्मी में जाने की, लेकिन पारिवारिक दबाव के कारण वो नहीं हो पाया।
जी।
फिर ये हुआ कि अब पढ़ाई के साथ साथ राजनीति में अभिरुचि बढ़ने लगी, तो संघर्ष के साथ राजनीति भी, घर की जिम्मेदारियां भी और शिक्षा का भी काम, और भी विज्ञान की शिक्षा, क्योंकि बीएससी मैंने किया, फिर उसके बाद एमएससी ज्वाइन किया।
जी।
लेकिन ये सिलसिला इस तरीके से लगातार पढ़ाई, शिक्षा, राजनीति, घर के दायित्व, इन सब का मिला जुला, क्योंकि भाइयों में सबसे बड़ा था तो सारे भाइयों की भी शिक्षा लखनऊ में हो रही थी।
जी।
मैं मुझसे छोटा भाई पंतनगर में एमएससी एजी कर रहा था, तो वो सारे लोगों के खर्चे भी थे, तो वो भी सब चलते रहे ताकि घरेलू कामकाज ठीक रहे। आय का साधन केवल कृषि थी, घर पर ही हम लोग आधारित थे, कोई व्यवसाय नहीं था, तो वो भी देखना पड़ता था।
जी।
इस नाते बड़ी मेहनत के साथ ये शुरुआती राजनीति का दौर चला। फिर धीरे धीरे सारे लोग, भाई लोग भी स्वावलंबी हो गए, पढ़ लिख करके अच्छे जगहों पे आ गए, तो काम धीरे धीरे कम होता गया और मैं पूरी तरीके से राजनीति में समर्पित हो गया।
जी, पढ़ाई में तो आप बहुत अच्छे थे, लेकिन अगर बात करी जाए निशानेबाजी तो उसमें भी आप काफी अच्छे रहे, आपको गोल्ड मिला है, इसके पीछे की कहानी भी जानना चाहेंगे।
मैं एनसीसी में ना था, एनसीसी में मेरा रेगुलर आर्मी के साथ अटैचमेंट होता था। एक एक महीने का कोर्स रेगुलर आर्मी के साथ होता था, वो भी बड़ा रिमोट एरिया, बॉर्डर एरिया में, जैसे पिथौरागढ़ के आगे चंपावत में हम लोगों को रखा गया एक महीने तक वहाँ रेगुलर आर्मी के साथ में, और वही पूरी परेड होती थी जो आर्मी, रेगुलर आर्मी करनी पड़ती थी, और उसी तरह से उनके साथ शूटिंग में हिस्सा लेना होता था।
जी।
बड़ी टफ ट्रेनिंग थी रेगुलर आर्मी अटैचमेंट की। तो उस समय से ही अभिरुचि रही कि निशानेबाजी की, और जब जब इस तरीके के कंपटीशन हुए एनसीसी के तो मुझे गोल्ड मेडल मिला, और मुझे इसमें vice chancellor gold medal, chancellor gold medal, कई सारे इस तरह से एनसीसी के माध्यम से निशानेबाजी में और एनसीसी की बाकी एक्टिविटीज़ में मुझे पुरस्कार मिलते रहे और हमेशा इसलिए अभिरुचि भी सेना के प्रति ज़्यादा रही।
जी
लेकिन जब वो विकल्प समाप्त हुआ तब फिर राजनीति की तरफ पूरा समर्पित हुआ।
बिल्कुल। 1977 में आप पहली बार विधायक चुने गए, तो आखिर ऐसी कौन सी सोच थी जो आपको राजनीति की तरफ लेकर आई है? आपका कौन सा उद्देश्य था कि राजनीति में आपको एक बदलाव करना है, तो वो कौन सा बदलाव था?
नहीं, देखिए, दो चीज़ें थी। देश सेवा की लगन तो शुरू से थी, मन में था कि हम सेना में जाकर देश के लिए कुछ करेंगे, देश के लिए अपने को समर्पित करेंगे, लेकिन सेना का विकल्प परिवार के दबाव में हमारे यहाँ से चला गया।
जी जी
फिर जब राजनीति में आना हुआ तो राजनीति का भी उद्देश्य यही था कि हम समाज के साथ जुड़ करके समाज के राजनीति में आकर समाज की सेवा करेंगे और समाज के दबे पिछड़े लोग, गरीब लोग हैं, उनके लिए अगर कुछ अच्छा कर सकेंगे। क्योंकि उस समय अगर 77 के पहले कल्पना करें, 74-75 में तो भारतीय जो सामाजिक स्थिति काफ़ी गरीबी थी, काफ़ी लोगों में बेबसी थी, लाचारी थी, शिक्षा का अभाव था, विकास था नहीं, ग्रामीण जीवन बड़ा कष्टमय था। तो उसे देख कर लगता था कि इस दिशा में अगर हम कुछ मौका मिला तो हम जनता की सेवा करेंगे।
जी
और राजनीति में आने का उद्देश्य भी सेवा भाव ही था। और मैं आपसे कहूं कि मुझे ये सेवा का पाठ शायद राजनीति में बड़े लोगों के साथ, चाहे विधायक जब मैं जेल में रहा तब बड़े बड़े लोगों का साथ रहा, उसके बाद मेरा पहले भी विद्यार्थी जीवन में राजनीति में बहुत बड़े लोगों के नज़दीक मुझे काम करने का मौका मिला और उनसे सेवा की राजनीति का एक और संकल्प की राजनीति मुझे सीखने को मिली कि राजनीति केवल सुख सुविधा के लिए नहीं, राजनीति मूल्यों के लिए है, उद्देश्यों के लिए है।
जी जी।
और उसी तरह का भाव मन में जगा कि राजनीति में हम आएंगे तो कुछ अच्छा करने के लिए, कुछ समाज के लिए करने का प्रयास करेंगे। तो इस
आप सपा के संस्थापक सदस्यों के साथ भी रहे हैं, आप मुलायम सिंह के समय में सपा के साथ भी थे, तो तब की सपा और अब की सपा में आपको क्या अंतर लगता है?
देखिए, मैं जनता पार्टी, मैं आपको बता दूं थोड़ा अपने राजनीतिक करियर के बारे में।
जी
1977 में तमाम सारे राजनीतिक दल एक साथ मिलकर के आए और इंदिरा गांधी का मुकाबला करने के लिए कांग्रेस के मुकाबले सारे दल एक मंच पर आए।
जी
और उस समय सभी दलों ने अपने अस्तित्व को विलीन कर दिया।
जी
चाहे समाजवादी पार्टी बनी, सोशलिस्ट पार्टी थी उस समय, भारतीय जनसंघ थी, संगठन कांग्रेस थी, लोक दल था। इन सारी चारों बड़ी पार्टियों ने अपने को एक साथ इकट्ठा करके अपने को मर्ज कर दिया और जनता पार्टी बनी।
जी
और उस समय जनता पार्टी के पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर जी बने। तो जनता पार्टी से ही हम 1977 में मैं विधायक बना और सौभाग्य से बहुत कम उम्र थी, विद्यार्थी जीवन से एकदम लगातार।
जी
उस समय भी जिस समय मैं जेल गया था तब भी मैंने MA final की परीक्षा दी थी और मेरा MA का वाइबा जेल से ही आया था, पुलिस की कस्टडी में मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी में आया था और वहाँ मेरा वाइबा हुआ था।
जी
तमाम तामझाम के साथ पुलिस की हथकड़ियाँ ये सारा डाल के लाए थे यहाँ पर और यहाँ पर हमारा वाइबा हुआ था।
जी
तो विद्यार्थी जीवन समाप्त नहीं हो पाया था, सक्रिय राजनीति में प्रवेश हो गया, ये मेरी विडम्बना रही। तो राजनीति में कम उम्र में आने का मौका मिल गया, विधायक बन गया और सौभाग्य रहा आप सबके सहयोग से उसी समय मुझे उत्तर प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री का दायित्व मिला, सरकार में भी काम करने का अवसर उसी समय मिला। तो मेरा ये प्रयास रहा कि मैं प्रदेश की पिछड़े क्षेत्र में शिक्षा का कैसे प्रचार प्रसार कर सकूं और रिमोट एरियाज में कैसे विद्यालय स्थापित हो सके। और उस दिशा में मैंने सबसे पहले हरदोई, जो मेरा जनपद था, वहाँ पर मेरी प्राथमिकता थी कि हरदोई में शिक्षा की कमी को, उस समय तक पूरे हरदोई ज़िले में कोई डिग्री कॉलेज ऐसा नहीं था जहाँ विज्ञान और कॉमर्स की पढ़ाई होती। तो मैंने सबसे पहला राजकीय महाविद्यालय हरदोई में 78 में स्थापित किया, जो आज भी वो एकमात्र ऐसा शिक्षा केंद्र है जहाँ से हजारों लड़के निकले हैं और अच्छी अच्छी जगहों पर गए हैं, जिन्होंने BSc, MSc, बाद में जब दोबारा मैं शिक्षा मंत्री बना तो मैंने उसको MA post graduate किया, MSc, MCom की कक्षाएँ, BEd की कक्षाएँ, वो विद्यालय।
जी
फिर उसके बाद धीरे धीरे मैंने जब दोबारा मौका मिला तो फिर मैंने पिहानी में डिग्री राजकीय महाविद्यालय, तमाम सारे गर्ल्स इंटर कॉलेज, ये सारी शिक्षा का प्रसार मेरी प्राथमिकता रही।
जी
निजी क्षेत्र में भी और सरकारी क्षेत्र में भी शिक्षण संस्थानों को बनाने में सहयोग करता रहा। मंत्री के रूप में नए नए शिक्षण संस्थानों की स्थापना में मेरी प्राथमिकता रही।
जी
और इस तरीके से चलते हुए जनता पार्टी टूट गई। 79 आते आते दोहरी मेंबरशिप के सवाल पर समाज जनता पार्टी टूटी और उसके भी दो भाग हो गए, जनता पार्टी बन गई और एक भारतीय जनता पार्टी बनी।
जी
जनता पार्टी की विभाजित होगी, एक तरफ लोक दल बन गया चौधरी चरण सिंह जी के नेतृत्व में, और कुछ लोग मूल जनता पार्टी बनी रही जिसमें चंद्रशेखर जी, जगजीवन राम लोग रहे।
जी जी
तो उस तरीके से लोक दल में मुलायम सिंह और सारे लोग लोक दल में आए। लोक दल फिर इसके बाद फिर आगे चल कर के लोक दल और ये सारी पार्टियां फिर इकट्ठा हुई यहाँ के 89 में, 87 में जनता दल के रूप में।
जी
और जनता दल क्यों उस समय कांग्रेस फिर पूरे बहुमत में आई, तो फिर कैसे हुआ कि कैसे इससे कांग्रेस का मुकाबला होगा, तो ये फिर राजनीतिक दल जो उस समय के तत्कालीन लोक दल था और दूसरी पार्टियां थी, भाजपा को छोड़ करके सारे लोग एक मंच पर आए और फिर जनता दल बना।
जी
और उसी जनता दल का चुनाव 89 में हुआ लोकसभा का, जिसमें फिर वीपी सिंह प्रधानमंत्री बने, बाद में चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री बने और उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह के नेतृत्व में पहली बार जनता दल की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। और उस सरकार में भी मुझे शिक्षा मंत्री का, संपूर्ण शिक्षा का दायित्व मिला। और तब मेरे पास एक बड़ा प्लेटफार्म था कि शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी काम करने का। और मुझे इस बात का संतोष है, प्रदेश के शिक्षा मंत्री रहते मैंने प्रदेश में शिक्षण संस्थाओं की बड़ी संख्या में शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की, शिक्षा का स्तर कैसे सुधरे और इसके लिए पूरे प्रदेश में शिक्षा उन्नयन पखवाड़ा साल में 2 बार मैंने मनाने का निर्णय लिया। और इस शिक्षा उन्नयन पखवाड़े में स्कूलों का रखरखाव अच्छा हो, बच्चों की उपस्थिति अच्छी हो, शिक्षक समय से पहुँचे, विद्यालयों की देखरेख ऐसी हो, और जिसमें आप समझें कि एक सामान्य नीचे के जो शिक्षा के खंड शिक्षा अधिकारी से लेकर प्रमुख सचिव शिक्षा और शिक्षा मंत्री तक लगातार 15 दिन पूरे प्रदेश के भ्रमण में रहेंगे और एक एक विद्यालय को विजिट करके वहाँ के विद्यालय के शिक्षा के स्तर सुधारने का एक शिक्षा उन्नयन पखवाड़ा का जो मेरा प्रयोग था बड़ा सफल हुआ और उस समय शिक्षा में काफ़ी काम हुआ।
जी
शिक्षा में बड़े पैमाने पे जो प्रोन्नतियाँ रुकी थी अधिकारियों की, उन सब की प्रोन्नतियाँ हुई। शिक्षा में नई नई चीज़ें जोड़ने का भी प्रयास किया गया, नई शिक्षा नीति बनाने की दिशा में काम हुआ। तो ये सारे काम हुए। लेकिन उसके बाद वो सरकार भी जब राम मंदिर आंदोलन को लेकर के जब वहाँ कार सेवा पर गोली चली तो सरकार वहाँ पर भी फिर उत्तर प्रदेश सरकार चली गई, वो सरकार भी अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई।
जी।
इस तरह से बार बार काम सरकारें बनी, लेकिन सरकारें 5 वर्ष काम नहीं कर पाई।
जी। हम्म।
कई बार ऐसा हुआ कि जो एक कार्य योजना बनाई गई 5 वर्ष के लिए वो पूरी नहीं हो पाई। तो इस तरह से राजनीति में फिर 89-91 में पार्टी टूट गई, जनता दल भी। और जब जनता दल टूटी तो उसके बाद ये हुआ कि जनता दल टूटने के बाद कुछ दिन समाजवादी जनता पार्टी चंद्रशेखर जी के राष्ट्रीय अध्यक्षता में और मुलायम सिंह प्रदेश अध्यक्ष बने, मैं प्रदेश का महामंत्री मुलायम सिंह जी का बना और हम लोगों ने समाजवादी जनता पार्टी का गठन किया उत्तर प्रदेश में।
जी। जी। जी।
लेकिन वो समाजवादी जनता पार्टी भी ज़्यादा दिन नहीं चल पाई और उस समय ये एहसास हुआ कि उत्तर प्रदेश में अगर हम लोगों को पुराने बिखरे हुए समाजवादियों को इकट्ठा करना चाहिए और एक वैचारिक ढंग से समाजवादी पार्टी का गठन करना चाहिए।
जी।
और इस दिशा में उस समय के माननीय कपिल देव सिंह जी थे जो समाजवादी पार्टी के गठन में जिनकी अग्रणी भूमिका थी, जनेश्वर मिश्रा जी थे, और हम सब लोगों ने मिलकर मुलायम सिंह जी से कहा कि हम लोगों को पुराने समाजवादियों को एक मंच पर लाने की आवश्यकता है और उससे एक वैचारिक रूप से एक राजनीतिक दल खड़ा होगा।
जी।
और ये सोच करके 92 में जनता समाजवादी पार्टी के गठन करने का निर्णय लिया। यही बेगम हजरत महल पार्क में उस समय यहाँ सभाएं हुआ करती थी, यहीं पर समाजवादी पार्टी के गठन का निर्णय लिया और हम लोग उसके संस्थापक सदस्यों में से रहे। मुलायम सिंह जी उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष।
यानी आप वो समाजवाद की भावना से जुड़े रहे। तो उस वक्त की समाजवादी पार्टी जो समाजवाद की भावना के साथ चल रही थी, तो क्या लगता है अब वो कहीं खो सी गई है?
देखिए, वो समाजवादी पार्टी जो हम लोगों ने बनाई थी वो वैचारिक आधार पर बनाई थी, जो समता और संपन्नता जिसका उद्देश्य था कि समाज की गैर बराबरी को कम किया जाए।
जी। जी।
गैर बराबरी मिटाई नहीं जा सकती, लेकिन ऊंच नीच की खाई को जितना कम किया जा सकता उसे कम किया जाए और समाज को जो जातियों में बटा हुआ समाज, तो जाति को कम से कम जाति का विभाजन किया जाए। जो जैसे एक लोहिया जी ने तो जाति तोड़ो आंदोलन चलाया था कि जातियां समाप्त हो और समाज में एक बराबरी का रिश्ता कायम हो, लेकिन वो उतना नहीं संभव हो सकता था। लेकिन हम लोगों ने कहा जो समाजवादी नीतियां थी उनको हम कैसे सार्वजनिक जीवन में ला सकें, पार्टी को खड़ा करके सार्वजनिक जीवन में समाजवादी नीतियों को हम लोग लागू कर सकें, इस उद्देश्य से समाजवादी पार्टी बनी। और शुरुआती दिनों में समाजवादी पार्टी ने उस दिशा में भी काम किया, उस दिशा में काम भी किया कि सबको हम लोगों का ये प्रयास था, सबको रोटी, सबको शिक्षा, सबको कपड़ा, और नारा दिया था समाजवादियों ने, रोटी कपड़ा सस्ती होगी, दवा पढ़ाई मुफ्ती होगी।
जी।
और इसी नारे को लेकर के उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने सरकार बनने पर इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने का काम किया। लेकिन मुलायम सिंह यादव की पहले सरकार में जब समाजवादी पार्टी का गठन हो गया तो पहली बार इस दिशा में तेजी से काम हुआ, लेकिन धीरे धीरे समाजवादी पार्टी अपने रास्ते से भटकती चली गई और समाजवादी पार्टी धीरे धीरे जातिवादी पार्टी का रूप धारण करती गई और जातियों के आधार पर टिकटों का वितरण, नेतृत्व का आगे बढ़ना बढ़ाना, ये सारी चीज़ें। और उसके बाद जब मुलायम सिंह का नेतृत्व कमज़ोर होने लगा तब समाजवादी पार्टी पूरी तरह से एक जातिवादी संगठन बनता चला गया और तुष्टिकरण राजनीति ही समाजवादी पार्टी का आधार बन गई। अखिलेश यादव जी के हाथ में जब कमान आई, उस समय मुलायम सिंह जी राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, मैं उनका राष्ट्रीय महामंत्री था। शुरू से मैं उनके साथ ही, जब वो राष्ट्रीय प्रदेश अध्यक्ष रहे तो मैं प्रदेश महामंत्री रहा, जब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे तो मैं राष्ट्रीय महामंत्री रहा।
जी।
लेकिन उस समय जब मुलायम सिंह जी को जिस तरह से अपमानित करके हटाया गया तो उसके बाद मेरा भी वहाँ रहने का कोई मतलब, मेरा वहीं से मन कि मुलायम सिंह के लोगों के साथ जब इस तरह दुर्भावनापूर्ण कृत्य होने लगा तो मेरा भी मन हुआ कि अब यहाँ रहना सम्मानजनक नहीं है और सम्मान से समझौता करके राजनीति करने का कोई मतलब नहीं।
जी। जी।
लेकिन लगा ये कि समाजवादी पार्टी अपने रास्ते से भटक गई। अब ये समाजवादी नहीं रह गए, ये शुद्ध रूप से सत्ता की राजनीति का एक मंच बन गया है। केवल सत्ता अर्जित करना इनका लक्ष्य है, चाहे जाति के नाम पर, चाहे तुष्टिकरण से, किसी भी तरह से सत्ता अर्जित हो जाए।
जी। जी।
तो उद्देश्यों से भटकी राजनीति में फिर साथ देने का मेरा मतलब नहीं था और इसलिए मैं समाजवादी पार्टी से मैंने किनारा करने का काम किया।
जी। तो जो अपने उद्देश्यों से समाजवादी पार्टी भटकी, तो क्या यही वजह थी उसका साथ छोड़ के आपने भाजपा का दामन थामा? भाजपा में आपको वो नीतियां दिखाई दी?
देखिए, मैंने अब बताया ना कि समाजवादी पार्टी से मुझे छोड़ने के जो कारण थे कि जिस तरीके से समाजवादी पार्टी जिन मूल्यों के लिए गठित हुई थी उन मूल्यों से भटक गई।
जी। जी। तो क्या वो मूल्य आपको भाजपा में दिखाई दिए?
और नहीं, भाजपा नहीं, मैंने भाजपा में जाने का निर्णय नहीं तत्काल लिया। उस समय मेरे पास दो विकल्प थे, या तो मैं राजनीति से बिल्कुल संन्यास ले लूँ, अपना पढ़ने लिखने का काम करूँ, और अगर राजनीति में फिर मैंने अपने तमाम सारे राजनीतिक साथियों जो हमारे साथ पिछले इस राजनीतिक यात्रा में पिछले 30-40 साल साथ, उनको सबको मैंने बुलाया, बुलाकर सबसे मंत्रणा करके राय किया क्या करना चाहिए।
जी। जी।
तो उन्होंने कहा कि आज के युग, आज के समय में अगर हम लोग समाजवादी पार्टी से अलग होने का निर्णय लिया है तो एक ही विकल्प है कि भारतीय जनता पार्टी कम से कम राष्ट्र के प्रति चिंतन करती है, राष्ट्रवादी पार्टी है, राष्ट्रीय मूल्यों के, राष्ट्रीय समृद्धि के लिए चिंता करती है और समाज की समरसता की दिशा में काम करती है।
जी।
तो एक समरस समाज बनाने की भारतीय जनता पार्टी की प्रयास है। तो उस दिशा में हम लोगों को ऐसी एक राष्ट्रवादी पार्टी के साथ जुड़ना चाहिए। तो सबकी राय से हम लोगों ने निर्णय लिया कि हम लोगों को भारतीय जनता पार्टी में रह करके और भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने का काम करना चाहिए।
और एक बड़ी संख्या में लोग हमारे साथ, हजारों की संख्या में लोगों ने उस दिन भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करने का निर्णय लिया। तो तब से यह सफ़र भारतीय जनता पार्टी के साथ चल रहा है।
जी जी, आपने अपने राजनीतिक कार्यकाल में शिक्षा को बहुत महत्व दिया है, उसके क्षेत्र में काफी बदलाव भी किए हैं। इस वक्त सरकार भी ऐसे ही कई कदम उठा रही है, लेकिन खेल के क्षेत्र में भी काफी ध्यान दे रही है सरकार। इन कदमों को किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी था कि अगर आप देखें आज से 20 साल पहले कि जब कभी चाहे कॉमनवेल्थ गेम होते थे, ओलंपिक होते थे, भारत के लोगों को एक आध कहीं कांस्य मेडल मिलता था।
जी
कितना हम लोगों का एक राष्ट्रीय अपमान का क्षण आते थे जिस समय वो तालिका, पदक तालिका वहाँ पर प्रकाशित होती थी और हम सबसे नीचे होते थे।
जी
इतना बड़ा देश, 100 करोड़ से अधिक आबादी का देश, और पदक तालिका में हम सबसे नीचे होते थे, कितना अपमान का घूंट पीना होता था। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद मोदी जी ने खेलो इंडिया का एक विचार दिया और गाँव-गाँव में खेलो, जो स्थानीय खेल थे, जो हमारे क्षेत्रीय खेल थे, उन सबको बढ़ावा देने के साथ साथ राष्ट्रीय स्तर पर खेलों को प्राथमिकता दी जाने लगी।
जी
खिलाड़ियों को उनको उचित डाइट मिले, उनको उचित सम्मान मिले, उनको सरकारी नौकरियों में जगह मिले, इस तरह से प्रयास हुए तो ग्रामीण क्षेत्र से नए नए खिलाड़ी निकल कर आने लगे और आज स्थिति में सुधार हुआ है। हालांकि अभी भी इसमें बहुत कुछ काम होना बाकी है कि इतनी बड़ी आबादी के देश में हमको जिस तरीके से खेलों में हमारा स्थान होना चाहिए उसे बनाने के लिए और प्रयास करने होंगे। लेकिन आज एक खेल का वातावरण बना है और उसमें भारतीय जनता पार्टी की माननीय मोदी जी की व्यक्तिगत प्रयासों की सराहना जितनी की जाए वो कम है। अपने खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करना, उनके मनोबल को बढ़ाना, उनकी कठिनाइयों का निराकरण करना, खेल के अनुरूप वातावरण देश के अंदर बनाना, ये सारा काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है और विशेषकर मोदी जी के प्रयासों से हुआ है, तो इसको नकारा नहीं जा सकता है। और आज मैं देख रहा हूँ कि नौजवानों में एक राष्ट्रीय सोच जागृत हुई है कि चाहे वो खेल के मैदान में हो, चाहे शिक्षा के मैदान में हो, कि हम अपने राष्ट्र गौरव को कैसे बढ़ाएं।
जी।
ये हमारी नई पीढ़ी के मन में एक ऐसा उत्साह पैदा हुआ है। तो मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छा चिन्ह है कि हमारे देश की गरिमा को बढ़ाने वाला है और इससे हर क्षेत्र में देश का विकास होगा, ऐसा हम मानते हैं।
ऐसा कहा जाता है कि सबसे साफ छवि के नेता हैं आप, और जिस तरह से आपने 19 महीने जेल में बिताए हैं, उससे आपकी जो राजनीति है उसमें कौन सा टर्निंग पॉइंट आया?
देखिए, जयप्रकाश जी के आंदोलन में हम लोग आए थे तब तो ये भविष्य का पता भी नहीं था, हम लोग विद्यार्थी थे कि आगे कुछ होगा।
जी
लेकिन उस समय था कि भ्रष्टाचार मुक्त समाज बनाने की एक इच्छा थी जो जयप्रकाश जी के नेतृत्व में हम लोगों ने, कि उस समय भी गुजरात में चिमन भाई पटेल के नेतृत्व में जो मुख्यमंत्री वहाँ के थे, सरकार भ्रष्टाचार में डूबती जा रही थी।
जी
उत्तर प्रदेश की भी सरकार को भ्रष्टाचार के तमाम आरोप लगे थे। बिहार में की सरकार भ्रष्टाचार में पूरी आकंठ डूबी थी। तो इन सरकारों के खिलाफ नौजवानों में आक्रोश था। तो जयप्रकाश जी को के नौजवानों ने घेर करके जयप्रकाश जी के नेतृत्व को आह्वान किया कि आप हम लोगों की अगुवाई करिए इस भ्रष्टाचार के खिलाफ।
जी।
तब जयप्रकाश जी के नेतृत्व में भ्रष्टाचार के खिलाफ नौजवानों का आंदोलन प्रारंभ हुआ और उस आंदोलन में हम लोगों ने प्रारंभिक राजनीति वहीं से की।
जी।
तो एक मन में एक विश्वास था भ्रष्टाचार मुक्त समाज कैसे बने। और आज तो उस समय जो स्थिति हो गई थी, कोई काम बिना पैसे बिना लेन देन के नहीं होता था। और भ्रष्टाचार देश के विकास के लिए सबसे बड़ा नासूर है। अगर देश को आगे जाना है तो भ्रष्टाचार से मुक्त करना होगा। और मैं देखता हूँ पहली बार मोदी जी के नेतृत्व में और योगी जी के नेतृत्व में भ्रष्टाचार के खिलाफ जिस तरह का आंदोलन चला है, उससे हम सार्वजनिक जीवन में कम से कम भ्रष्टाचार को समाप्त नहीं कर पाए, लेकिन कम जरूर हुआ है।
जी।
और ये विश्वास बढ़ा है कि आने वाले दिनों में भ्रष्टाचार मुक्त समाज बन सकेगा।
जी। कोई ऐसा किस्सा कि आप अपने पार्टी के नेताओं के साथ रहे हो या फिर विपक्षी नेताओं के साथ रहे हो, लेकिन वो पल यादगार बन गया, क्योंकि ये देखा जाता है कि राजनीति में तो सब एक दूसरे पर तंज कसते हैं, लेकिन जब राजनीति और मीडिया से अलग मिलते हैं तो काफी खुशनुमा माहौल होता है।
देखिए, मैं आपको अपने बारे में बता दूं व्यक्तिगत रूप से, क्योंकि लंबा समय मैं यहाँ विधानसभा में भी रहा हूँ और अब पार्लियामेंट में हूँ।
जी।
संसदीय जीवन भी काफ़ी रहा है और सक्रिय जीवन रहा है।
जी।
यहाँ की विधानसभा में भी हर विषय के ऊपर अपनी राय रखना और विषय को अच्छे तरह से, तो इसके पक्ष और विपक्ष दोनों लोग, मैं इस बात के लिए अपने को सौभाग्यशाली भी मानता हूं कि सबका सहयोग मुझे मिला। जब भी मैं विधानसभा में किसी विषय को रखता था, चाहे कट मोशन रखता या सरकार में रहकर मंत्री के रूप में विभाग का बजट हो या कोई दूसरे ऐसे विषय पर विधेयक के ऊपर चर्चा के लिए जब मैं, तो विपक्ष भी बहुत गंभीरता से सुनता था।
जी।
जितना मैं सत्ता पक्ष की पैरवी अगर सत्ता पक्ष में हूँ करता था, उससे ज़्यादा विपक्ष का हमारी बातों को गंभीरता से लेता था। और विपक्ष के नेता के रूप में जब भी मैंने कोई मुद्दे उठाए होंगे तो सत्ता पक्ष ने भी उसको बड़ी गहराई के साथ और गहनता के साथ सुना होगा।
जी।
तो मेरे लिए तो ये लगा नहीं कि केवल उतनी देर तक जब हम ट्रेजरी बेंच में हैं या अपोजिशन में हैं तो उस पक्ष का हम निर्वहन कर रहे हैं, लेकिन बाहर निकल करके कभी मेरा किसी से राजनीतिक विद्वेष नहीं रहा। और उस समय के आप जो बड़े नेता रहे, चाहे नारायण दत्त तिवारी जी रहे हों, चाहे कल्याण सिंह जी रहे हों, कल्याण सिंह उस समय भाजपा के नेता थे और मैं भाजपा में नहीं था, लेकिन व्यक्तिगत वो कहा करते थे अशोक जब भी तुम बोलते हो तो मुझे जब मालूम हो जाता है कि आज तुमको बोलना है तो फिर मैं जाता नहीं हूँ लंच में भी, कि तुमको सुनना अच्छा लगता है।
जी।
नारायण दत्त तिवारी जी कई बार मुझे बताते थे कि इस विषय पर इस तरीके से और कहा जा सकता था।
जी।
तो इस तरह से उन बड़े नेताओं, बाबू बनारसी दास, चंद्रभान गुप्त जी, जो उत्तर प्रदेश राजनीति के बड़े मूर्धन्य नेता थे, उन सारे लोगों के साथ काम करने का या उनसे कुछ सीखने का मौका मिला। और उन सबके आशीर्वाद से मेरे साथ कभी व्यक्तिगत कटुता का राजनीति में स्थान नहीं रहा।
जी।
राजनीतिक वैचारिक मतभेद हमेशा रहे, लेकिन व्यक्तिगत कटुता नहीं रही और व्यक्तिगत ईर्ष्या और द्वेष की राजनीति मैंने न कभी की। मैं हमेशा पॉजिटिव, मेरा तो ये मानना रहा, मैं अपने कार्यकर्ताओं से भी कहता, जब लोग कहते थे आप विरोधियों का भी नुकसान नहीं करते, मैंने कहा मेरे पास लोगों की मदद करने से ही समय नहीं बचता है, लोगों को मैं अहित कब करूं।
जी।
और आज भी मुझे अच्छा लगता है लोगों के मैं काम आऊं, बजाय लोगों की टांग खींचूं।
जी। जी।
मैंने टांग खींचने की राजनीति, विद्वेष की राजनीति नहीं की। मैंने राजनीतिक विरोधी को कभी दुश्मन नहीं माना। और ये मेरी, मैं समझता हूँ अच्छा हो या बुरा, ये मेरे लंबे राजनीतिक जीवन का अनुभव भी रहा है कि इसलिए मेरा कोई किसी से व्यक्तिगत शत्रुता या कटुता ऐसी नहीं रही।
जी। आप अखिलेश को बचपन से देख रहे हैं, वो आज नेता प्रतिपक्ष के रूप में बैठे हुए हैं, उनकी राजनीति को देख के क्या कहेंगे? वो एक सफल राजनेता बने हैं या कुछ कमी है?
नहीं, देखिए, उनको अपने पूज्य पिताजी से ही बहुत कुछ शिक्षा लेनी चाहिए कि उन्होंने संघर्ष से ही, क्योंकि जिस समय वो पार्टी के उन्होंने गठित की समाजवादी पार्टी, उसको बनाने के लिए वो गांव-गांव घूमे और गांव-गांव लोगों को जोड़ने का काम किया, कार्यकर्ताओं के को विश्वास में लेकर के और उनको पार्टी के साथ खड़ा किया, जोड़ा। हर जिले में पार्टी का आधार बना, क्योंकि उस समय तक समाजवादी पार्टी नाम की कोई चीज़ रह नहीं गई थी उत्तर प्रदेश में, लेकिन एक नई पार्टी को खड़ा करके उत्तर प्रदेश जैसे विशाल सूबे में उस पार्टी को जनाधार की पार्टी बनाना, तो ये मुलायम सिंह के परिश्रम से बना था।
जी।
तो एक तो अगर अखिलेश को विपक्ष की राजनीति हो या सत्ता पक्ष की राजनीति, बिना संघर्ष के प्रदेश की राजनीति में अपनी जगह नहीं बनाई जा सकती।
जी।
तो कम से कम हम रचनात्मक ढंग से अपना विरोध तो हर जगह दर्ज करें, किस चीज़ पर हमको क्या करना चाहिए, लेकिन विरोध केवल विरोध के लिए नहीं हो या हर अच्छी चीज़ की आलोचना करके हम जनता के बीच में भी अपने को आलोचना का पात्र बना लेते हैं।
जी।
जब सरकार के अच्छे कामों की हम जबरदस्ती आलोचना करते हैं तो वो विपक्ष भी जनता की नज़रों में गिर जाता है। तो इसलिए हमको केवल विरोध के नाम पर विरोध नहीं, रचनात्मक विरोध करना चाहिए और एक स्वस्थ विपक्ष के नेता के रूप में अपने को तैयार करना चाहिए।
जी।
विधानसभा में जाने के लिए विषय का अच्छा अध्ययन करके अपनी बात को रखना चाहिए, ताकि तार्किक ढंग से जब बात रखेंगे तो उसका प्रभाव भी पड़ेगा और सत्ता पक्ष पर भी उसका असर पड़ता है, जनता भी उसको महसूस करती है। लेकिन मैं समझता हूँ उन चीज़ों की कमी है मुलायम सिंह जी के व्यक्तित्व में और अखिलेश जी के नेतृत्व में, क्योंकि इनको उन्होंने कभी संघर्ष की राजनीति देखी भी नहीं, की भी नहीं, सुविधाओं के साथ राजनीति में आए, आते ही मुख्यमंत्री बन गए, तो उनको सब इसलिए बड़ा अंतर है।
जी। जी। बिल्कुल। अगर बात करी जाए अग्निपथ योजना या अग्निवीर की, उसको लेकर इस वक्त देश में बहुत विरोध चल रहा है। अगर बात करी जाए शिक्षा के क्षेत्र में तो उसमें भी भर्तियों को लेकर लगातार युवा प्रदर्शन भी करते रहे। इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्या इनमें कुछ कमियां हैं जिसको दूर करने की या फिर सरकार को गौर करने की जरूरत है? आपका मत क्या है?
देखिए, मेरा मत इस संबंध में ये है कि हमारे विपक्ष के नेताओं के पास कोई इशू नहीं रहता है।
जी।
सरकार को कैसे घेरें, सरकार के विरुद्ध कैसे वातावरण बनाए, चाहे उसके लिए समाज को कितना ही क्षति उठानी पड़े। तो इस तरह के आंदोलनों को हवा देने का काम उनका रहा है कि जब भी कोई इस तरीके से राष्ट्र विरोधी आंदोलन भी होता है तो उसमें विपक्ष सारा इकट्ठा होकर उसको हवा देने का काम करता है।
जी। जी।
वो 3 कृषि कानून आए, इतने उपयोगी कृषकों के हित में वो कानून थे, लेकिन उनको वापस लेने के लिए जबरदस्ती किसान नेताओं के साथ लामबंदी करके एक ऐसा माहौल बनाने का।
जी।
आज वही स्थिति अग्निपथ योजना को लेकर, बिना योजना को समझे, ये कोई योजना आज क्या नहीं है। 62 में माननीय जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे, उसके बाद जब चाइना एग्रेशन हुआ और हमें सेना में अधिकारियों की जरूरत पड़ी तो शॉर्ट सर्विस रेगुलर कमीशन सेना में लाया गया कि जो अधिकारियों का सिलेक्शन होगा 5 वर्ष के लिए होगा। 5 वर्ष वो सेना में नौकरी करेंगे, उसके बाद उनके सेना के बाद वो किसी भी क्षेत्र में जा सकते हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन या दूसरी सेवाओं में। और वो लोग गए, बड़ी संख्या में लोग पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से सेना में अधिकारी बने और मेजर और कर्नल तक के होकर के वहाँ से अलग होकर दूसरी सेवाओं में आए। तो ये कोई नई नई अग्निपथ ये हमारे सैनिकों के लिए थी, वो अधिकारियों के लिए थी, वो केवल 5 साल के लिए थी और जिसमें 1 वर्ष ट्रेनिंग करनी पड़ती थी। तो ऐसे उस समय इसकी कोई आलोचना नहीं। आज अग्निपथ हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है कि हम 4 वर्ष में जो लड़का 17.5 साल में भर्ती हो जाएगा, वो 21.5 साल में उसका सर्विस का कार्यकाल पूरा होने के बाद उसके बाद पूरा मौका होगा। अगर शिक्षा अधूरी है तो शिक्षा अपनी पूरी कर सकता है, आयोजन और विभिन्न आयोगों के माध्यम से दूसरी परीक्षाओं के में आ सकता है। और उसके लिए तमाम पैरामिलिट्री फोर्सेज में, हमारी पीएसी में, हम पुलिस में और रैपिड एक्शन फोर्स में, तमाम सब जगह उनके लिए पदों का आरक्षण कर दिया गया है। हमारी तमाम पब्लिक सेक्टर की इकाइयां हैं उनमें आरक्षण कर दिया गया। उन बच्चों का बहुत उज्जवल भविष्य होगा जो 4 वर्ष अनुशासित ट्रेनिंग करके और अनुशासित सेवाएं देकर देश की आएंगे, तो उनके लिए तो नौकरियों के दरवाजे हर तरह से खुले होंगे। और जब अगर वो निजी क्षेत्र में जाना चाहेंगे तो मुद्रा लोन योजना की तरह विभिन्न योजनाओं से उनको अपना स्वतंत्र उद्यम खड़ा करने के लिए भी सरकारी संसाधन उनके साथ होंगे और उनका उज्जवल भविष्य होगा। और आज आवश्यकता है सेना के, हमारे सेना को जिस तरीके से आज की जो लड़ाई है उसका रूप बदल गया है। पहले केवल आमने सामने की लड़ाई होती थी, आज तो टेक्निकल लड़ाई हो गई है। सारी जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर जिस तरीके का शुरू हो गया है, उसमें जब तक ये टेक्निकल पढ़े लिखे लड़के आएंगे, ये निकल के आएंगे, इनको टेक्नोलॉजी की भी ट्रेनिंग दी जाएगी और अच्छे ढंग से ये देश का जो सामरिक शक्ति है उसको बढ़ाने का काम करें। और आज दुनिया के जितने प्रगतिशील देश हैं ये अपनी सेना में नौजवानों की बढ़ोतरी करने के लिए इस तरह की योजनाओं को संचालित कर रहे हैं। और ये कोई ऐसी योजना नहीं, इसको बहुत सुविचारित योजना है। राष्ट्र हित में इस योजना पर बहुत गंभीर चिंतन होने के बाद इस अग्निपथ योजना को इंट्रोड्यूस किया गया है। और ये मैं आपसे कह देना चाहता हूँ, अग्निपथ योजना में जो नौजवान निकल करके आएंगे, देखिएगा उनका कितना उज्जवल भविष्य होगा और उनके लिए नौकरियों के दरवाजे इस तरह से खुले होंगे। लोग आग्रह करेंगे ये निकले हुए नौजवान हमारे यहाँ आए, हमारे संस्थान में आए, हमारे प्रतिष्ठान में आए या हमारे किसी पब्लिक अंडरटेकिंग कंपनी में जाएंगे, जहाँ जाएंगे, क्योंकि ये सब अनुशासित होंगे, राष्ट्र प्रेम से ओतप्रोत होंगे और निश्चित रूप से राष्ट्र गौरव को बढ़ाने के लिए ये समर्पित भाव से अपने संस्थान के साथ काम करेंगे। तो इनका सबका उज्जवल भविष्य है। विपक्ष गुमराह करने का काम कर रहा है। मैं नौजवानों से आग्रह करूंगा अपने भविष्य, उज्जवल भविष्य की ओर देखें, लोगों के गुमराह होने में ना आए। जो अग्निपथ योजना है देश हित में है, राष्ट्र हित में है, और आप नौजवानों को मौका मिल रहा है कि हम राष्ट्र के लिए कुछ कर सकें। मैं समझता हूँ इसमें किसी भी तरीके का उनके मन में भ्रम नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल, आपने एक लंबा राजनीतिक सफर तय किया है और पहले की और अब की राजनीति को भी देखा है, तो क्या कहेंगे आज के युवा जो राजनीति में अपना करियर देख रहे हैं, जो जनता की सेवा करना चाहते हैं लेकिन कहीं ना कहीं वो आगे जाके भटक जाते हैं, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
45-50 साल में काफ़ी कुछ पीढ़ियों का परिवर्तन हो गया है।
जी।
पहले राजनीति में लोग इतने महत्वाकांक्षी नहीं थे, राजनीति कहीं ना कहीं सेवा से जुड़ी थी।
जी।
कार्यकर्ता जो भी राजनीति में आते थे जनता के सुख दुख से जुड़ते थे, जनता से सीधा संवाद करते थे। उस समय लोगों की परेशानियां और अपेक्षाएं दोनों ज़्यादा होती थी और उनको जुड़ने और उनका समाधान करने में आनंद आता था।
जी।
आज की राजनीति में देखता हूँ पढ़ लिख के नौजवान आ रहा है, उसमें उतना सब्र नहीं है और राजनीति में उसकी महत्वाकांक्षा भी ज़्यादा है। जल्दी से टिकट मिल जाए, जल्दी से एमएलए बन जाए, एमएलए बन के सारी सुख सुविधाएं जुड़ जाएं, मंत्री बन जाएं, इस उसमें भागदौड़। उस समय जो राजनीति में काम लोग करते थे, टिकट के पीछे इतना भागदौड़ नहीं होती थी। टिकट पार्टी खुद देती थी कि नहीं आपको लड़ना है। मैं नहीं समझता हूँ राजनीतिक कार्यकर्ता इतना टिकट के पीछे मारे मारे घूमा करते थे।
जी।
आज इस तरीके से, और कहूँ उस समय यह था कि हमको सेवा करनी है, नहीं भी विधायक बनेंगे तो भी सेवा करेंगे, विधायक बन जाएंगे तो ज़्यादा करेंगे। तो एक सेवा की राजनीति कहीं ना कहीं प्रभावित हुई है और राजनीति व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं पर ज़्यादा आधारित हुई है। तो इसको ज़रा देखने की आवश्यकता है। हमको समाज बनाना है तो एक ही काम हो सकता है, या तो देश बना लो या घर बना लो। जो लोग घर बनाने में लग जाते हैं कि बड़ी बड़ी कोठी बन जाए, बड़ा बड़ा गाड़ियाँ आ जाएं, सब आ जाए, फिर वो देश बनाने का सपना कहीं उनका कमज़ोर पड़ जाता है।
जी बिल्कुल।
जो समाज के लिए समर्पित होकर जो काम करते हैं, तब मैं समझता हूँ वही सच्ची राजनीति है। और वो परिवर्तन कहीं दिखाई पड़ता है। लेकिन नई पीढ़ी से बहुत उम्मीद है, नई पीढ़ी से देश को भी अपेक्षाएं हैं कि आज देश को समृद्ध बनाने में नई पीढ़ी की बड़ी भूमिका है। और मैं समझता हूँ एक ऐसा क्षण है देश के लिए कि माननीय मोदी जी का नेतृत्व इस देश को मिला है। इन 8 वर्षों में देश ने बहुत प्रगति की है, देश का एक राजनीतिक वातावरण बदला है, नौजवानों में एक राष्ट्र प्रेम जागा है। जो केवल स्वार्थ की राजनीति कहीं न कहीं राष्ट्र प्रेम और राष्ट्र धर्म से जुड़ती जा रही है और राष्ट्र गौरव से। चाहे आप दुनिया में देखें, जहाँ कहीं भी मोदी जी गए हैं, उन देशों में किस तरह से हमारे भारतीयों ने उनका स्वागत किया है, जिस तरीके से उनको सम्मान दिया है, उससे लगता है कि आज सारी दुनिया गौरवान्वित में जो भारतवंशी हैं वो अपने को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। तो ये भारतवर्ष के लिए गोल्डन पीरियड होगा कि मोदी जी का नेतृत्व, उत्तर प्रदेश को योगी का नेतृत्व, निश्चित रूप से देश इसमें समृद्ध भी होगा, संपन्न भी होगा और एक बार फिर विश्वगुरु बनेगा, ऐसा मुझे विश्वास है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आज हमारे साथ राज्यसभा सांसद डॉक्टर Ashok Bajpai जुड़े थे, जिनके राजनीतिक सफर की हमने वो अनसुनी बातें जानी हैं, जिनको जानकर आप भी हैरान रह गए होंगे। और साथ ही साथ उनके जीवन से जुड़ी ये जो कहानी आज हमने जानी है, उनके संघर्ष के बारे में जो जाना है, आशा करते हैं कि आपको उससे प्रेरणा मिलेगी, आप एक अच्छे राजनीतिक बनेंगे और एक अच्छे नागरिक भी बनेंगे। अगले एपिसोड में मिलेंगे एक और शख्सियत के साथ, तब तक आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।